बॉलीवुड एक्ट्रेस नीलम कोठारी का शानदार करियर हिंदी सिनेमा में रहा है। लव छियासी, दो कैदी, हम साथ साथ हैं, इल्ज़ाम, फ़र्ज़ की जंग से लेकर हत्या जैसी फ़िल्मों में उन्होंने काम किया। गोविंदा से लेकर सलमान खान तक के साथ उन्होंने काफ़ी काम किया। एक वक्त था जब उनका अफेयर गोविंदा से लेकर बॉबी देओल संग भी रहा। चलिए आज आपको उनकी पर्सनल लाइफ के बारे में बताते हैं। नीलम कोठारी का जन्म हांगकांग में हुआ। गुजराती परिवार में जन्मी नीलम चौवन साल की हो गई हैं। वह डांस में भी ट्रेंड है, उनका परिवार ज्वेलरी बिज़नेस से जुड़ा है। आज के समय में खुद नीलम भी अपना कारोबार करती है। एक वक्त था जब उन्होंने पूरी तरह से एक्टिंग को अलविदा कह दिया और अपने ज्वेलरी के बिज़नेस में लग गईं। मगर पिछले कुछ समय पहले उन्होंने बॉलीवुड वाइव्स से कमबैक किया था। नीलम कोठारी का करियर बड़े ही दिलचस्प तरीके से शुरू हुआ था। हुआ ये था कि नीलम की फैमिली बैंकॉक शिफ्ट हो गई थी। वहाँ एक दिन नीलम अपने दोस्तों के साथ मुंबई घूमने आई थी। तब रमेश बहल ने उन्हें देखा था और देखते ही तय कर लिया था कि वह उन्हें अपनी फ़िल्म की हीरोइन बनाएँगे। बस फिर क्या साल उन्नीस सौ चौरासी में उन्होंने जवानी बनाई और नीलम को लीड रोल के लिए चुना। आगे चलकर नीलम ने इल्ज़ाम, लव छियासी, आग ही आग, सिंदूर, हत्या, वक्त की आवाज़, घराना, दो कैदी, प्यार का कर्ज, अग्निपथ, शहजादे, कसम पत्थर और पायल से लेकर तमाम मूवीज़ में काम किया। नीलम कोठारी ने गोविंदा के साथ काम किया। दोनों की जोड़ी को भी खूब पसंद किया जाता था। कहते हैं कि गोविंदा और एक्ट्रेस का अफेयर भी चल पड़ा था। एक्टर ने तो मंगेतर सुनीता संग सगाई भी तोड़ दी थी, लेकिन मां के कहने पर वह नीलम के साथ नहीं, सुनीता के साथ ही रिश्ते में बने रहे। क्योंकि गोविंदा अपनी मां के बेहद करीब थे, वह कोई भी बात मां की नहीं टालते थे। नीलम कोठारी ने साल 2000 में ऋषि सेठिया संग शादी की। ऋषि सेठिया जाने माने बिजनेसमैन हैं। वह लंदन के ही रहने वाले हैं। नीलम के अलावा ऋषि सेठिया का नाम सोफी चौधरी से भी जुड़ा था। नीलम और ऋषि सेठिया की शादी सिर्फ़ दो साल तक ही चल पाई थी। फिर ऋषि सेठिया ने दूसरी शादी साल 2015 में दिल्ली की रहने वाली गुनीता सोढ़ी संग कर ली थी। नीलम कोठारी ने दूसरी शादी एक्टर समीर सोनी संग की। दोनों की पहली मुलाकात 2007 में हुई। ये मुलाकात एक कॉमन फ्रेंड के ज़रिए हुई थी। इसके बाद दोनों का बहुत ही नेचुरल बॉन्ड बना और फिर दोनों में प्यार हो गया। समीर सोनी की भी ये दूसरी शादी है। उनकी पहली शादी राजलक्ष्मी आर राय से हुई थी, लेकिन दोनों का रिश्ता कुछ महीने ही टिक पाया था। नीलम कोठारी ने बेटी गोद क्यों ली, इसका कारण उन्होंने कभी बताया नहीं, लेकिन कहते हैं कि उनके बच्चे नहीं हो पा रहे थे, इसलिए उन्होंने ये फैसला लिया। नीलम हमेशा से ही चाहती थी कि उनके घर बेटी हो। यही वजह है कि उन्होंने एक बेटी को गोद लिया और बिटिया का नाम अहाना है।